Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल सो ऑटो सर्विस। तो आज है मेरे पास में होंडा की शाइन बाइक, जो कि काफ़ी पुरानी बाइक नहीं, एकदम दोनों दो हज़ार उन्नीस मॉडल बाइक है। क्योंकि देख लीजिए आप इसका डबल जो ब्रेक सिस्टम है ये है। तो अब अब इसके अंदर एक प्रॉब्लम आ गई है, जो कि इसका हेड का Top cover है, इसके अंदर oil लीकेज की प्रॉब्लम। एक अभी तक बता रहा हूँ, इसका बाइक का अभी तक इंजन नहीं खुला है और ऐसी प्रॉब्लम आ गई है। किस वजह से आई है, पहली बात तो इसकी मैं प्रॉब्लम बताऊंगा वो कि ये इससे जो होंडा की कंपनी है इसकी प्रॉब्लम है, इसीलिए आती है। क्योंकि जो इसका Top cover होता है इसके ऊपर कंपनी ने दो ही बोल्ट दिए हैं और उसी बोल्ट को इस टाइप से सेट किया हुआ है कि उसकी जो चूड़ी होती है, जैसे ही हम क्या करते हैं लीकेज नहीं हो इसलिए इसको बॉन्ड वगैरह लगा के ज़्यादा टाइट करता है तो चूड़ी स्लिप हो जाती है। तो इसके अंदर किस प्रकार से सेटिंग करें कि ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई। तो मैं मेरे साथ में ऐसी पहले प्रॉब्लम आती थी तो मैंने भी काफ़ी मकसद करके जो चूड़ी वगैरह स्लिप करता था। अब ऐसी प्रॉब्लम मैंने एक ट्रिक यूज़ कर रहा हूँ, इसके बाद में ऐसी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो आपको भी मैं बताने जा रहा हूँ, तो आप वीडियो क्या एंड तक ज़रूर देखिए और वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। इस वीडियो को देखने के बाद में इस Top cover के अंदर लीकेज आ जाए तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो मैं ये ट्रिक बता रहा हूँ ये अगर आपने पहले यूज़ की है तो मेरे को कमेंट करें कि ये ट्रिक कुछ काम की है नहीं है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसको क्या करते हैं, हम जल्दी से इसका Top cover को खोल देते हैं। और Top cover को खोलने के पहले आप इसका क्या है सीट वगैरह खोल दे तो क्या है काफ़ी आसानी से होगा और जो टीप आना था उससे भी आसानी से खुल जाएगा। नहीं तो हम क्या करते हैं, जो इसके क्या है चूड़ी बहुत कम दी हुई होती है कंपनी ने, ये देख लीजिए बिल्कुल भी चूड़ी कम है। जैसे कि अब ये देख लीजिए आपका आठ नंबर का नट है तो इसकी भी ज़्यादा है परंतु इसकी इतनी नहीं है, बिल, बिल्कुल कम है। तो ये टी से खोले तो क्या इसके ऊपर की चूड़ी खराब नहीं होगी। और जो मैं ट्रिक बताने जा रहा हूँ वो सेटिंग कीजिए आप, हंड्रेड परसेंट ये सक्सेसफुल होगा। तो हम चलिए जल्दी से इसको खोल देते हैं और इसके बाद में इसके अंदर क्या सेटिंग करनी है वो आपको देख देंगे और क्या क्या चीज़ चेंज करनी है और कितना खर्चा आएगा वो भी आपको मैं इसके अंदर क्लियर बता दूंगा। तो मैंने इसका Top cover खोल दिया है। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंदर लीकेज क्यों होती है। तो ज़्यादातर मैकेनिक क्या करते हैं, सीधे इसको खोल के और क्लीन करके और ये वाली जो पैकिंग मैं आपको रबर दिखा रहा हूँ इसको चेंज कर देते। परंतु आज जो मैं ये ट्रिक बता रहा हूँ तो इसके अंदर मैं ये वाली रिंग है इसको भी चेंज नहीं करूँगा और आपको लीकेज मिटा के दिखाऊंगा। तो अब इसके अंदर प्रॉब्लम खास कर क्यों आती है, क्योंकि एक मेन बड़ी गलती है वो कंपनी की है। क्योंकि इसका जो नट है इतना बड़ा Top cover है, ये देख लीजिए, और इसके अंदर ऊपर इसको टाइट करने के लिए दो ही नट दिए। इससे तो अच्छा जो स्प्लेंडर का आता है, जो छोटा सा Top cover होता है इतना सा होता है, उसके ऊपर भी चार नट दिए हुए क्योंकि लीकेज की प्रॉब्लम ना आए। इसके अंदर कंपनी ने क्या किया, स्टेड आते जो इसके अंदर कर दिया और इस Top cover के ऊपर रोकने के लिए इसके ऊपर दो ही रखे। तो अब क्या होता है, कि ये होता है इसके अंदर बोल्ट। अब ज़्यादातर प्रॉब्लम किसके अंदर आती है, ये जो इसके अंदर आपको ये रिंग दिख रही है, ये क्या काम करती है, ये कोई ज़्यादा महंगी नहीं आती है और आपने मेरे हिसाब से कभी इसको चेंज नहीं किया होगा, क्योंकि ये ज़्यादातर हम मंगवाते ही नहीं है, अपने हमने ऐसा सोचा ही नहीं है क्योंकि ये भी ख़राब होती, क्योंकि हमारे को प्रॉब्लम तो यहाँ से ऊपर से तो लीकेज होता नहीं है, ऑयल तो इस साइड से नीचे से होता है। ये देख लीजिए, ये जो इसकी धार दिख रही है वहाँ से oil लीकेज होता है, ऊपर से आज तक मेरे पास में तो हुआ नहीं है। तो हम क्या करते हैं, ये सीधी इस वाले को चेंज करते हैं, परंतु इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब क्या होता है मालूम है आपको, मैं दिखा रहा हूँ कि आप बोल्ट को टाइट करते हो, ये रिंग लगा दिया आपने। अब आपको एक और बताने जा रहा हूँ, आपने देखा होगा कि नई बाइक के अंदर oil लीकेज problem नहीं आती, क्योंकि नई होती है बाइक, जब ये जो रिंग दिख रही है आपको ये वाली, ये क्या है, थोड़ी मोटी होती है। और जब भी हम बाइक ज़्यादा हीट होती है, क्योंकि ये जो पार्ट्स दिख रहा है ये सबसे ज़्यादा बाइक के अंदर हीट होने वाला पार्ट्स है, तो क्या है ज़्यादा चलने के बाद में बाइक का ये जो रिंग का भाग है ये थोड़ा पतला हो जाता है। और हम क्या करते हैं, अब मैं आपको प्रैक्टिकल पूरा दिखा रहा हूँ, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अब देख लीजिए यहाँ तक हमने टाइट कर दिया। अब ये रिंग, ये जो गैप देख रहे हो, ये जो इसके बीच में अब गैप दिख रहा है, ये गैप यहाँ पे रहता है, इस जगह गैप रहता है। तो हम क्या सोचते हैं कि हाँ आगे भाई पूरा दबाव ले लिया है, अब इसको क्या ज़्यादा टाइट कर दो और लीकेज की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। परंतु क्या होता है, ये जो हम ज़्यादा टाइट करते हैं ये भाग यहाँ पे टिक जाता है, यहाँ पे टिक जाता है। और ये जो रिंग है, इस रिंग और इस ऊपर के कवर के बीच में तो बिल्कुल भी दबाव नहीं आता है, क्योंकि ज़्यादातर जितना भी हम दबाव लगाते हैं वो सब इस भाग में आता है। इसके अंदर क्या सेट किया हुआ है, एक जो ये देख लीजिए आप, बिना चूड़ी के एक इसके अंदर ऐसी टाइप, इस टाइप से एक प्लेट लगाई होगी, जैसे कि हम स्प्लेंडर की सीट कवर खोल दे उसके बीच में एक छोटी पाइप क्यों लगाई होती है, इसी टाइप से इसके अंदर एक वेल्डिंग पाइप लगाई हुई है। तो यही प्रॉब्लम करती है, ये क्या पूरी टिक जाती है तो काफ़ी लोड लेने लगती है, फिर हम ज़्यादा ज़ोर से मारेंगे तो इसकी चूड़ी जल जाती है। इसके अंदर चूड़ी होती है जो एल्यूमिनियम के ऊपर सेट की होती है, इतनी कमज़ोर होती है, सबसे घटिया इसकी चूड़ी होती है, क्योंकि एल्यूमिनियम की तो सबसे सभी के अंदर होती है, परंतु इसके अंदर इस टाइप से घटिया होती है, क्योंकि ये भाग दे दिया तो मैकेनिक जोर करेगा कि अभी तक जो हम क्या यहाँ पे बॉन्ड लगाते हैं वो अब देख लीजिए हमने क्लच के अंदर बॉन्ड लगाई है, तो हम जैसे ही क्लच का नट टाइट करेंगे तो बॉन्ड क्या होगा वहाँ से बाहर आएगी। तो इसके अंदर हम नट टाइट करते हैं बॉन्ड बाहर नहीं आओगी, तब हम क्या सोचते हैं कि अभी तक तो ये पूरा टाइट नहीं हुआ इसलिए ये बॉन्ड बाहर नहीं है। फिर हम जोर से खींचते हैं तो इसकी चूड़ी स्लिप हो जाती है। और फिर क्या करते हैं, इसको पीट पीट के लगा लगा के पूरा सत्यानाश कर देते हैं इस हेड का और लीकेज की प्रॉब्लम बढ़ती रही। तो इसी प्रॉब्लम के लिए मैंने एक वीडियो बना दिया, क्योंकि आप लोगों को भी मदद मिल सके कि ऐसी प्रॉब्लम हो तो इस टाइप से सेट। तो अब आपको क्या सेटिंग करना है मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। अब आपको क्या है, ये जो आपने मैंने खोला है इतना पार्ट्स खोल देना और अच्छी तरह से यहाँ पे एक बिल्कुल भी मिट्टी का कण नहीं होना चाहिए, अच्छी तरह से क्लीन कर दे। इसके बाद में क्या करें, ये वाली कंगार है, इसको भी साफ कर दे। और इसके बाद में अगर आपकी ये रिंग कब चेंज करनी होती है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये रिंग यहाँ तो हार्ड हो जाती है, यहाँ इस टाइप से रिंग करने के बाद में टूट जाती है, परंतु ये रिंग अभी तक बाइक ज़्यादा चली नहीं है तो कहाँ से हार्ड होगी, बिल्कुल ही मुलायम रिंग ही है, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस रिंग को कोई चेंज करने क्या करें, इसको अच्छी तरह से क्लीन कर दे और इसको बिना ट्यूब ही सेट कर सकते हो। मैं आपके सामने इसको बिना कोई ट्यूब लगे सेट करूंगा। तो अब हम इसके अंदर सेटिंग क्या करेंगे, अब आपको क्या करना है, अगर आपके पास में ये जो जो छोटे वाले वाइसर हो, अगर आपके पास में हो तो इसको नया डाल दे। सबसे पहली बात यही, क्योंकि ये जो गैप है इसका कम कर देगा। ये जो आपको गैप दिख रहा है इसको और कम कर देगा, क्योंकि ये मोटा हो जाएगा, ये नीचे आ जाएगा तो गैप कम कर देगा और जितना हम जोर लगाएंगे वो जोर ज़्यादातर इसके ऊपर पड़ेगा। अब क्या होगा, अगर ये सिकुड़ जाएगा तो हम जितना भी जोर लगाए तो इसके ऊपर जोर पड़ेगा, ना कि इसके ऊपर पड़ेगा। तो ये क्या है, यहाँ से लीकेज होने की प्रॉब्लम आएगी। तो अब एक और आप चीज़ करिए, अगर आपके पास में इस टाइप से वाशर हो तो हो सके तो वाशर चेंज कर देना, पहली बात है। अब अगर आपके पास में वाशर नहीं हो तो एक मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, आप ये जो भाग देख रहे हो आप यहाँ पे, इस भाग के ऊपर हम मैं जैसे कि एक धार बनी हुई है, ये देख लीजिए आप आराम से देखिए, ये देख लीजिए इसके ऊपर जहाँ पे हम ये बोल्ट जो टाइट करते हैं वहाँ पे एक थोड़ी धार बनी हुई है, जैसे कि हम मैंने अंगुली लगा रहा हूँ तो जिस टाइप से लग रहा है यहाँ पे कोई वाशर है। तो इसको क्या करना है, ये जगह है इसको इस जगह बरोबर घिस देना है। कोई भी आपके पास में अगर ग्लैंडर हो, आयरी वगैरह हो किसी से, तो इसको घर घस के समतल कर दो। इतनी ये रिंग, अब ये क्या एक छोटा वाशर आता है इतना, ये थोड़ा मोटा है, इसको घस के बरोबर कर दे। ये जो इतनी रिंग लगभग मेरे अनुसार सिकुड़ती है, ये गैप यहाँ पे ले लेगी, ये देख लीजिए। अब आपको क्या करना है, इसको इसके ऊपर बरोबर तक ले आना है। ये जो भाग दिख रहा है ऊपर का, इसको थोड़ा थोड़ा घस के इसके बरोबर ले। फिर आप बताना कि ऐसी प्रॉब्लम इससे भी ना जाए तो मेरे को वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना कि हाँ भाई आपने जो काम किया उसके अंदर सही हुआ नहीं हुआ, मेरे को कमेंट ज़रूर करिए। तो इस टाइप से इसको घस के फिटिंग कर दे। तो मैं क्या है आपके सामने इसको इसको बरोबर करके और ये जो जगह है समतल करके फिर आपको बताता हूँ किस टाइप से मैंने सेटिंग किया और हम फिटिंग करें। मैं इसके अंदर कुछ भी चेंज करने नहीं वाला हूँ, ओनली इसकी सफाई करूँगा और ये घिस के सेटिंग करूँगा। तो अब क्या किया मैंने, यहाँ पे जो जिस जगह मेरे को घसना है उस जगह को मैंने बाहर रखा और दूसरी जगह मैंने कपड़ा लगा दिया, क्योंकि ये जो आ रही है मैं इसकी मदद से इसको घिसूंगा। तो क्या है जो अब मैं घिसूंगा वो इसके अंदर जो एमरी होगी वो नीचे ना जाए इंजन के अंदर, इसलिए मैंने कपड़ा लगा दिया है। तो आप भी इस टाइप से करें क्योंकि इंजन के अंदर कचरा नहीं जाना चाहिए। तो हम जल्दी से इसको क्या है घिस देंगे और इसके अंदर कोई ज़्यादा टाइम लगने वाला है नहीं, क्योंकि ये इतना कोई मजबूत आता है नहीं। तो हम जल्दी से इसको घस देते हैं, बरोबर कर दे, फिर आपको दिखाते हैं।
तो गाइस जो ये आप भाग देख रहे हो, इसको मैंने अच्छी तरह से घस के और इसके बरोबर लेवल कर दिया, ये देख लीजिए आप। अब बिल्कुल भी इसको बरोबर कर दिया है और जो इसके सामने वाला था उसको भी मैंने घस दिया है। वो थोड़ा ज़्यादा मोटा था, उसको मैं ज़्यादा नहीं घसा है, थोड़ा बहुत ऊपर रखा है, परंतु थोड़ा जितना इसको घिसा था उतना ही उसको घस दिया है। अब आप क्या करें, आप ये जो रिंग आप देख रहे हो, अगर आपके पास में ये रिंग है जो मैंने बताई है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है और इस टाइप से करने पे करती नहीं है, तो आप क्या करें, इस रिंग को अच्छी तरह से सूखे कपड़े से क्लीन कर दें और फिर इसको ये जो भाग देख रहे हो आप, इसको अच्छी तरह से क्लीन करके बिना कोई ट्यूब लगा के फिटिंग कर दो, तो ऐसी प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। इस टाइप से फिटिंग करो। तो मैं आपको सामने इसको करता हूँ। तो क्या करें, इसको जल्दी से हम क्लीन कर देते हैं और अगर इसके अंदर प्रॉब्लम हो तो इसको चेंज करें, अन्यथा इसके चेंज करने की प्रॉब्लम नहीं, कभी भी नौबत नहीं आती है। तो अगर इस इसके अंदर प्रॉब्लम है और इसको चेंज करने के बाद में हम फिटिंग करते हैं, तो इसका मैं लेबर चार्ज और रिंग का चार्ज लेता हूँ डेढ़ सौ रुपये। इसके साथ मैं इसको लीकेज की प्रॉब्लम मिटा के देता हूँ। इसके अंदर प्रॉब्लम हो तो अगर ये रिंग सही है तो मैं सौ रुपये में इतना काम करके देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर लगभग बीस से पच्चीस मिनट मेहनत भी लगती है और आपको ही मालूम है सौ रुपये कोई मेहनत ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए मैं इसका सौ रुपये में अगर ये रिंग ना लगे तो काम करके देता हूँ और अगर रिंग साथ में लगती है तो इसका डेढ़ सौ रुपये लग, लेता हूँ। तो करते हैं वीडियो को एंड। वीडियो आपको कैसी लगी है मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर ऐसी आपने जब भी कहाँ पे भी यूट्यूब पे ट्रिप देखी हो तो मेरे को कमेंट ज़रूर करें कि हाँ आपसे पहले उस भाई ने ट्रिक बताई। तो।